Hello my dear students, welcome back to one more class. आज की इस क्लास में हम स्टार्ट करने वाले हैं class twelfth का टॉपिक और वो है depression in freezing point temperature. इसके पहले वाले वीडियोस में भी मैंने आपको इसके प्रीवियस टॉपिक समझाए हैं, वो था elevation in boiling point temperature और अब हम देख रहे हैं depression in freezing point temperature. तो depression in freezing point temperature जो है हम टॉपिक देख रहे हैं, इसमें सबसे पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि freezing point एक्चुअल में होता क्या है। और freezing point जब आपको सम, समझ में आ जाएगा तब आप इसमें ये देख पाओगे कि हम इसमें Depression कैसे देखते हैं। जैसे कि इसमें लिखा हुआ है कि Depression, Depression it means क्या हुआ, डिक्रीज हुआ, राइट। तो freezing point मतलब क्या होता है, देखो freezing point किसी भी लिक्विड का जब मैं freezing point देखती हूँ तो ये तीन क्वेश्चन, जो तीन कॉन्सेप्ट जो है वो मेरे माइंड में आते हैं। पहला, पहला कॉन्सेप्ट क्या होता है, सबसे पहला कॉन्सेप्ट तो ये होता है कि temperature एट विच, एक ऐसा temperature जब लिक्विड जो है, जब लिक्विड क्या होता है, एक ऐसा temperature जब liquid begins, begins to freeze, वो लिक्विड क्या होगा, फ्रीज होना स्टार्ट होगा, या फिर हम क्या कह सकते हैं, और सॉलिडिफाई, या तो वो सॉलिडिफाई होना स्टार्ट होगा या तो फिर वो फ्रीज होना स्टार्ट होगा, ये इसको हम freezing point कह सकते हैं। एक और ये भी कह सकते हैं कि freezing point एक ऐसा temperature होता है जहां पर at which, at which liquid begins to melt, जो सॉरी सॉलिड जो होता है, सॉलिड बिगिंस टू मेल्ट, ठीक है, ये सॉलिड भी मेल्ट होना स्टार्ट होता है। जैसे कि अब हम देखते हैं कि जीरो डिग्री सेल्सियस पे ice as a water as a ice भी प्रेजेंट रहता है और एज अ लिक्विड भी प्रेजेंट रहता है। एक और कॉन्सेप्ट आ जाता है कि हम ये कहते हैं कि at this temperature, at this temperature हम देख सकते हैं कि solid and liquid, solid and liquid दोनों स्टेट अकर होती है, solid and liquid states, states occur, solids and दोनों सब, जो सब्सटेंस की दोनों स्टेट जो रहती है वो अकर होती है, या फिर हम कहेंगे कि ये क्या करती है, एग्जिस्ट करती है ना, both the states coexist, coexist, right. So ये तीनों कॉन्सेप्ट आते हैं मेरे माइंड में जब भी मैं Depression पॉइंट की बात करती हूँ, ठीक। अब क्या होता है, अभी हम एक, एक ये है ना डायग्राम के थ्रू समझेंगे। इस डायग्राम में ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है। अब इसमें मैं क्या करती हूँ, इसमें एक ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन करते हैं हम। इसमें हम ये देखेंगे कि हमने यहाँ पर देखो ये इस तरीके से ग्राफ बनाया। अब इस ग्राफ में हमने क्या किया, इस ग्राफ में हम देख सकते हैं कि यहाँ पर मैंने वेपर प्रेशर लिया इस साइड में, और यहाँ पर जो लिया है वो लिया मैंने temperature, ठीक है, ये temperature हुआ। अब हमें क्या पता है, अगर हमारे पास में सबसे पहला कॉन्सेप्ट है कोई एक सॉल्वेंट है, तो सॉल्वेंट क्या है, लिक्विड है, लिक्विड है सॉल्वेंट, सिंपल सॉल्वेंट लिक्विड है। अब यहाँ से इस पॉइंट से हो सकता है वो किसमें कन्वर्ट होना स्टार्ट हो जाए, सॉलिड में। ये क्या हो जाएगा, सॉलिड स्टेट है, और ये क्या है, इसकी लिक्विड स्टेट है। किसकी बात कर रहे हैं हम, सॉल्वेंट की बात कर रहे हैं, सॉल्वेंट की बात कर रहे हैं यहाँ पर। तो ये जो temperature है जहाँ से लिक्विड कन्वर्ट होना स्टार्ट हुआ सॉलिड में इस temperature को हम क्या कहते हैं, इसको मैं थोड़ा सा यहाँ से हटा देती हूँ ताकि हमें अच्छे समझ में आए। तो देखो यहाँ पर हमने क्या कहा, इस temperature को सॉल्वेंट है, प्योर सॉल्वेंट है, इसलिए मैं इसको कहूँगी टी नॉट एफ, मतलब freezing point of a pure solvent. ठीक है, अब मैंने क्या किया, solution लिया। क्या किया हमने, solution लिया। अब solution जब हमने लिया तब हमने क्या ऑब्जर्व किया, यहाँ पर जब solution लिया तो solution में भी लिक्विड, जो solution लिक्विड जो था वो जो था वो ये वो यहाँ जाने के बाद में इस वाले पॉइंट पे क्या हो गया, फ्रीज होना स्टार्ट हुआ। तो हमने इसको कहा freezing point of a solution. ठीक है, ये क्या था, ये इसका लिक्विड स्टेट था। ठीक, ये हमने ऑब्जर्व किया एक्सपेरिमेंटली देखकर। ठीक, तो अब ये इन दोनों के बीच का डिफरेंस जो है उसे कहा जाता है डेल्टा टी एफ। क्या कहते हैं हम इसको, डेल्टा टी एफ कहते हैं। और ये है क्या इस तरफ, ये हमने temperature दिखा है। तो हम ये कहेंगे कि depression in freezing point temperature हम शो कर सकते हैं बाय डेल्टा टी एफ, और थ्रू ग्राफ हमें ये पता चलता है कि टी नॉट एफ की वैल्यू ज़्यादा होगी और टी एफ की वैल्यू कम होगी। इसीलिए मैं इस फॉर्मूला में लिखूंगी T naught F minus T F. ठीक है, तो ये हुआ हमारा formula for depression in freezing point temperature. ठीक है, depression in freezing point temperature. तो इसके पहले जैसे हमने एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट पढ़ा हुआ है, उसी के साथ में उस वहाँ पर हमने एक फॉर्मूला देखा था कि ये जो होता है ये इसको हम डायरेक्टली प्रोपोर्शनल दिखा सकते हैं मोलालिटी के साथ। अब वो पूरा डेरिवेशन फिर से लिखने की ज़रूरत नहीं है यहाँ पर, क्योंकि इस टॉपिक पे सबसे ज़्यादा numerical आते हैं। तो हम ये कहेंगे delta T F is equal to, हम यहाँ पर एक कांस्टेंट यूज़ करेंगे और उस कांस्टेंट को कहा जाता है, उस कांस्टेंट को क्या कहा जाता है, देखो उस कांस्टेंट को कहा जाता है, यहाँ पर हम लिखेंगे ये के एफ क्या है, के एफ को हम कहते हैं मोलाल, मोलाल क्रायो। वहाँ पर हमने कुछ और वर्ड यूज़ किया था, अगर आप सबको याद है तो हमने एलिवेशन में कुछ और वर्ड भी यूज़ किया था, और इसको हम कहते हैं मोलाल क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट। और इसीलिए depression in freezing point, depression in freezing point, इसी कॉन्सेप्ट को हम क्या कहते हैं, इसी कॉन्सेप्ट को हम कहते हैं क्रायोस्कोपी। क्या कहते हैं, क्रायो, क्रायोस्कोपी। क्यों? क्योंकि उसके हम ये कांस्टेंट जो है वो यूज़ कर रहे हैं। ठीक है, तो ये कांस्टेंट जो है सिंपली हम क्या कहेंगे, किसे हम मोलाल क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट कहेंगे जब उसकी वैल्यू कितनी रहेगी, वन मोलाल solution के जो वैल्यू रहेगी उसी को हम कहेंगे। अब देखो इसका यूनिट क्या होता है, यूनिट बहुत नेसेसरी है, हमें यूनिट तो पता ही होना चाहिए कि मोलाल क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट का यूनिट क्या होगा। यूनिट जो होगा वो होगा केल्विन केजी पर मोल, केल्विन केजी पर मोल, या तो हम ऐसे लिख सकते हैं या फिर हम कहेंगे केल्विन केजी एंड मोल इनवर्स, क्या कहेंगे हम, मोल इनवर्स। ठीक है, तो ये हुआ हमारा मोलाल क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट, जिसमें तो इसका मीनिंग क्या हुआ कि जब भी हम कोई इम्प्यूरिटीज़ ऐड करते हैं, जब भी हम कोई इम्प्यूरिटीज़ ऐड करते हैं तो freezing point हमेशा से ही गिर जाता है। और इसीलिए एक कॉन्सेप्ट हम पढ़ते हैं जिसके लिए वन मार्क का अक्सर क्वेश्चन पूछा जाता है। क्या कॉन्सेप्ट है वो? वो कॉन्सेप्ट है एंटी फ्रीज सॉल्यूशंस। कौन सा कॉन्सेप्ट है वो? Anti freeze solution. अब ये एंटी फ्रीज solution क्या होता है, चलो देखते हैं हम। एंटी फ्रीज solution, अब जैसे कि बेटा हमें पता है कि जैसे कि हम कोल्ड एरियाज में जब जाते हैं, कोल्ड रीजन में जाते हैं और हमारे कार के रेडिएटर में वाटर होता है, तो पॉसिबिलिटी है कि वो कार का रेडिएटर जो है वो फ्रीज हो सकता है, बर्फ़ जम सकती है पानी की, और जैसे ही बर्फ़ जमेगी तो वो रेडिएटर फटने की, बर्स्ट होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। और इसीलिए हम कहेंगे कि इन कोल्ड रीजन्स, वो कोल्ड रीजन्स में क्या करते हैं, कोल्ड रीजन्स में हम देखते हैं कि कार रेडिएटर्स जो है, कार, कार रेडिएटर्स में in cold region car radiators are filled with, filled with anti freeze solution. वो कार रेडिएटर किससे फिल्ड रहती है? एंटी फ्रीज solution से फिल्ड रहती है। ठीक है, एंटी फ्रीज solution से फिल्ड रहती है। तो एंटी फ्रीज सॉल्यूशंस कौन से सॉल्यूशंस हुए? एंटी फ्रीज सॉल्यूशंस मतलब होता है, यहाँ पर जैसे मैं एक एग्जांपल बताती हूँ आपको, और वो है equal amount of, equal amount of, किसका इक्वल अमाउंट होता है? Ethylene glycol, equal amount of ethylene glycol, जिसका फॉर्मूला देखो क्या होता है, C H two, C H two, O H, O H, हम इस तरीके से इसका याद रखते हैं, प्लस वाटर, और इन दोनों का इक्वल प्रोपोर्शन में हम एंटीफ्रीज solution बनाते हैं। और इस एंटीफ्रीज solution की टेंडेंसी जो रहती है, वो टेंडेंसी ये रहती है कि ये इसको जनरली क्या नाम यूज़ करते हैं हम, एज अ कूलेंट कहते हैं। और ये कितना टेम्परेचर गिरा सकता है, माइनस थर्टी डिग्री सेल्सियस जो है ये टेम्परेचर को उसमें से गिरा सकता है, और इसीलिए इसको कहा जाता है एंटी फ्रीज सॉल्यूशंस, राइट। तो हमने यही देखा कि प्रेजेंस ऑफ इम्प्यूरिटीज, जैसे वाटर सिंपल था, इम्प्यूरिटीज मतलब हम क्या, हमने कुछ और ऐड कर दिया उसमें ethylene glycol. So presence of impurities always lowers the freezing point. अगर freezing point को वो हमेशा लो कर देते हैं। अब देखो एक और, अ, हम कह सकते हैं एंटीफ्रीज solution जो है वो यूज होता है जनरली लेबोरेटरी में। हम क्या करते हैं, एक और solution होता है जिसे कहा जाता है फ्रीजिंग मिक्सचर। क्या कहते हैं हम उसको? फ्रीजिंग मिक्सचर कहते हैं, फ्रीजिंग मिक्सचर। अब फ्रीजिंग मिक्सचर में हम क्या लेते हैं, हम फ्रीजिंग मिक्सचर में लेते हैं ice plus sodium chloride, that is N A C L, ice plus N A C L. अब आइस प्लस NaCl का हम जनरली लेबोरेटरीज में यूज़ करते हैं और इसको हम कहते हैं फ्रीजिंग मिक्सचर। तो ये दो बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। जब भी हम freezing point of a solution पढ़े तब हमें ये दोनों पॉइंट याद रखना है और इसको अच्छे से समझना भी है। अब जो नेक्स्ट कॉन्सेप्ट हम अभी यहाँ पर देखेंगे, देखो जो नेक्स्ट कॉन्सेप्ट अभी हम देखेंगे वो होगा determination of, नेक्स्ट कॉन्सेप्ट में हम क्या देखेंगे, determination of observed molar mass, determination of observed, observed molar mass, determination of observed molar mass. अब इसमें क्या होता है, देखो जैसे डेल्टा टी एफ है इज इक्वल टू हमने क्या कहा था, K F into small M, small M molality होती है और मोलालिटी मतलब क्या होगा, number of moles of a solute, मतलब W upon M B upon mass of a solvent, mass of solvent. और ये मास ऑफ सॉल्वेंट किसमें होना चाहिए, के जी में होना चाहिए। चलो अब इसको और फिर फर्दर इसको फॉर्मूला की तरह करते हैं ताकि हमें न्यूमेरिकल में इजी हो जाए। तो हमने लिखा है यहाँ delta T F is equal to K F into W B upon M B upon यहाँ पर आ जाएगा mass of solvent. Mass of solvent को ही हम क्या कहेंगे, हम कहेंगे डब्ल्यू मास ऑफ, हम यहाँ पर इसको कहेंगे एम ए, हम क्या मास ऑफ सॉल्वेंट को कहेंगे एम ए, ठीक है। अब मास ऑफ सॉल्वेंट अगर एम ए हुआ ये, तो हम कैसे निकालते हैं, देखो मास ऑफ सॉल्वेंट है तो हमने यहाँ पर क्या लिखा एम ए, और, अ, यहाँ पर के जी भी होना चाहिए और हमारे पास ग्राम में दिया रहता है, तो हम तब क्या करते हैं इसको डिवाइडेड बाय थाउजेंड। तो delta T F is equal to, delta T F is equal to हम कैसे लिखते हैं, हम यहाँ पर लिखते हैं, यहाँ पर मास ऑफ सॉल्वेंट जो है ये तो मोलार मास ऑफ सॉल्वेंट हुआ, हमने क्या मास ऑफ सॉल्वेंट मतलब हम क्या लेंगे यहाँ डब्ल्यू ए नहीं लेंगे, हाँ, यहाँ पर हम एम ए नहीं लेंगे, हम यहाँ डब्ल्यू ए लेंगे, और ये भी यहाँ पर भी क्योंकि ये तो मोलार मास हो जाएगा तो यही हम लेंगे यहाँ पर डब्ल्यू ए, ठीक है। सो चलो इसको ये करते हैं और देखो, अ, W F, K F into, अ, डब्ल्यू बी, के एफ इंटू यहाँ पर लिखेंगे W B upon M B और यहाँ पर होगा इंटू डब्ल्यू ए और ये आ जाएगा थाउजेंड। और यही हमारा फॉर्मूला होगा किसी भी न्यूमेरिकल को सॉल्व करने के लिए। जब भी हम freezing point ऑफ के न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे तो हम यही फॉर्मूला यूज़ करेंगे। तो I hope आप सभी को ये अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो चलो अभी हम इसका एक, अ, न्यूमेरिकल सॉल्व करके देखते हैं। अब numericals यहाँ पर सॉल्व करना है हमें। देखो न्यूमेरिकल मैं पहले ले लेती हूँ ताकि हमें थोड़ा सा इजी हो जाए इस न्यूमेरिकल को यहाँ पर सॉल्व करने के लिए। तो हम क्या करते हैं, न्यूमेरिकल ऐड ऑन कर लेते हैं। इसमें हमारे पास में एक न्यूमेरिकल है, उस न्यूमेरिकल जो है, ये जो न्यूमेरिकल है ये हमने लिया है हमारे NCERT के क्वेश्चन से और साथ में ही ये, अ, जो है इससे पहले भी एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है। तो हमने ये न्यूमेरिकल ले लिया है। यहाँ पर देखो ये हुआ हमारा न्यूमेरिकल और ये न्यूमेरिकल हमसे पूछा गया है, अ, C B S E, अ, 2010 में। ओके, सो देखो इस न्यूमेरिकल में क्या कहा गया है पहले अभी हम समझ लेते हैं। जब हम इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है, अब हम जब हम इसको सॉल्व करेंगे तब हम क्या देखेंगे, सबसे पहले सबसे पहले तो ये देखेंगे कि इसमें हमें फॉर्मूला कौन सा यूज़ करना है। तो अब गिवन क्वांटिटीज़ तो मैंने आपको बताया ही कि कैसे गिवन क्वांटिटीज़ हम यूज़, अ, लिखते हैं। तो W T F is equal to हम कहेंगे डब्ल्यू बी इंटू के एफ। और हमेशा याद रखो अगर ये ग्राम में दिया हो तो ही यहाँ पर क्या करना, थाउजेंड लेना, अदरवाइज हम कह सकते हैं के एफ जो है, K F into W B upon M B into W A, अगर ये के जी में दिया है तो। अब क्वेश्चन क्या है हमारा, देखो ethylene glycol is a common automobile antifreeze, calculate the freezing point of a solution. Solution का freezing point हमसे पूछा गया है containing 12.4 gram of the substance in 100 gram of water, ठीक है। एंड के एफ जो है हमें 1.6 केल्विन के जी पर मोल जो दिया गया है। अब देखो डब्ल्यू बी इंटू क्या हो गया ये के एफ, ठीक है, इंटू क्या हो जाएगा थाउजेंड अपॉन यहाँ पर क्या आ जाएगा M B into W A, ठीक। तो डेल्टा टी एफ कितना हुआ ये हमें कैलकुलेट करना है। तो डब्ल्यू बी क्या हुआ, देखो डब्ल्यू बी हमें क्वेश्चन में जो दिया गया है वो है 12.4 इंटू के एफ कितना दिया है 1.86 इंटू ये कितना हो गया है थाउजेंड हो गया है ये, अपॉन एम बी कितना है, मोलार मास कितना दिया गया है 62 इंटू डब्ल्यू ए कितना दिया हुआ है, डब्ल्यू ए जो दिया है वो दिया है 100, ठीक है। जब आप इसको प्रॉपरली कैलकुलेट करोगे तब हमारे पास पे आता है delta T F is equal to, यहाँ पर आ जाएगा 3.72 केल्विन आंसर आता है इसका, ठीक है। अब हमसे डेल्टा टी एफ निकला, मतलब हमने सिर्फ Depression in, अ, उतना कितना चेंज आ रहा है, कितना डिप्रेस्ड हुआ है, कितना कम हुआ है वो निकाला। बट क्वेश्चन में जो है हमसे पूछा गया है freezing point of a solution. इसके पहले हमने एक ये लिखा हुआ है फॉर्मूला, उसी के बेसिस पे हम लिखेंगे कि freezing point हम क्या, क्या होता है ये freezing point of a solution, तो हम ऐसा लिखेंगे freezing point of a solution is equal to, freezing point of a solution is equal to क्या हो जाएगा, यहाँ पर होगा freezing point of a pure solvent minus delta T F, ये हो जाएगा। इसको सॉल्व करो, कितना होता है freezing point of a pure solvent two seventy three point, uh, two seventy three kelvin minus three point seven two kelvin, इतना कम हो गया उसका freezing point. और फाइनली हमारे पास में आंसर जो है वो ये निकला है। तो इस तरीके से आपको सॉल्व करना है। एंड स्टूडेंट ये भी याद रखना है कि अगर ये एग्जाम में अगर कोई क्वेश्चन आ रहा हो इस तरीके से तो मार्क्स देखो आपको कहाँ कहाँ मिलते हैं। अगर ये क्वेश्चन एग्जाम में थ्री मार्क्स के लिए आया है तो आपको सबसे पहला मार्क जो है आधा यहाँ पर और आधा यहाँ पर, एक्चुअली इन दोनों को मिलाकर वन मार्क मिलता है यहाँ पर हमें। और उसके बाद में ये कैलकुलेट करने के लिए one mark with proper unit, इसको आधा नंबर मिलता है और इसको भी आधा नंबर मिलता है। इस तरीके से हमारे थ्री मार्क जो है वो बन जाते हैं। सो स्टूडेंट इसी तरीके से हमें freezing point of, uh, freezing, uh, freezing point solution, depression in freezing point solution हमें सॉल्व करना है और इसी बेसिस पे क्वेश्चंस भी पूछे जा सकते हैं। तो आई होप आज की क्लास में मैंने आपको जो भी समझाया है वो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। Thank you students and have a good day ahead.